हाँ जी, कौन सा Ind AS? Ind AS, अरे अरे नंबर देखना पड़ रहा है तुमको। हाँ जी, कौन सा Ind AS? Twenty three. Okay जी, अभी ट्वेंटी थ्री में क्या होएगा सर? हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था? हमने सर एक्सचेंज लॉस का पढ़ा था कि अगर कोई एक्सचेंज डिफरेंस आए तो उसको कैसे ट्रीट करना। तो मैंने कहा था लॉस आएगा तो उसको क्या करना है, बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मानना है। उसमें भी कितना पार्ट मानना है सर, जितना एक्सचेंज लॉस हो या difference between the interest. Interest किसके बीच में? Interest in the functional currency and interest in the foreign currency, दोनों का जो डिफरेंस होगा वो, या exchange loss whichever is lower, जो भी दोनों में से कम होगा उसको बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मानेंगे। ओके, समझा था कि नहीं समझा था? अच्छा, एक्सचेंज गेन होगा तो मैंने कहा था उसका कोई ट्रीटमेंट आपको नहीं करना। ये रहा एक्सचेंज गेन का गेन का कोई ट्रीटमेंट नहीं करना। एक्सचेंज लॉस का क्या करना है sir? Treated as borrowing cost at the lower of the following. Okay, क्या क्या था? एक्सचेंज लॉस था और दूसरा क्या था? Borrowing cost in functional currency minus actual borrowing cost in the foreign currency. Okay sir, बाकी एक्सचेंज लॉस का क्या करना है? इतना पार्ट तो आप बोरोइंग कॉस्ट को कंसिडर कर लोगे, बाकी एक्सचेंज लॉस को पी एंड एल में ट्रांसफर करना नॉर्मल तरीके से, ठीक है ना। अच्छा सर, एक्सचेंज लॉस इस बार हो, अगले साल हमको क्या हो जाए, एक्सचेंज गेन हो जाए, तो क्या करेंगे? जितना एक्सचेंज लॉस आपने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट माना था, जो आप आगे चल के कैपिटलाइज करने वाले हो, है ना, उतना एक्सचेंज गेन को क्या कर देना, बोरोइंग कॉस्ट में से वापस कम कर देना। जितना आपने लॉस को बोरोइंग कॉस्ट माना था ना, उतना एक्सचेंज गेन अगर उस लिमिट तक एक्सचेंज गेन को आप क्या कर देना, वापस बोरोइंग कॉस्ट में से डिडक्ट कर देना। क्या वो लिखवाया था? Deduct the exchange gain from the interest to the extent कितना of the loss previously treated as interest. Okay sir, चलिए अभी फटाफट से एक और एग्जांपल करते हैं और समझ में आ जाएगा। एग्जांपल देखो, देखो foreign currency borrowings one thousand dollar, foreign currency borrowings one thousand dollar, कौन सी डेट को? एक अप्रैल दो हजार इक्कीस। Interest rate in U S, interest rate in U S four percent, India बारह percent. Exchange rate, exchange rate on first April two thousand twenty-one, one dollar equals to rupees forty. One dollar equals to rupees forty. Okay. Now, पहला question, calculate borrowing cost to be capitalized. Calculate borrowing cost to be capitalized. ये माना जा रहा है कि ये जो हमने बोरो किया वो किसके लिए किया है? फॉर फॉरेन करेंसी बोरोइंग्स किसके लिए? फॉर क्वालिफाइंग एसेट। ठीक है, तो borrowing cost to be capitalize, कितना बोरोइंग कॉस्ट तुमको कैपिटलाइज करना है? Calculate borrowing cost to be capitalized if exchange rate on thirty-first March two thousand twenty-two, if exchange rate on thirty-first March two thousand twenty-two is one dollar equals to rupees fifty. दूसरा question, what will be the adjustment if exchange rate on thirty-first March two thousand twenty-three is one dollar equals to rupees forty-eight. forty-eight.
एक और, what will be what will be the adjustment if exchange rate on thirty-first March two thousand twenty-three two thousand twenty-three is one dollar equals to rupees forty-four. Fourth, okay, again what would be the treatment? What would be the treatment if if six hundred dollar was paid on thirty-first March two thousand twenty-two and exchange rate on thirty-first March two thousand twenty-three दो हज़ार तेईस को वही one dollar forty four. Okay, एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को जब लोन लिया है ना, तब तो रेट क्या है one dollar equal to rupees forty. फिर इकतीस मार्च को दो हज़ार बाईस को पहले साल के एंड में रेट कितना लिया अपन ने, one dollar equal to rupees fifty. फायदा हुआ कि नुकसान? सर नुकसान हो रहा है दस रुपए पर डॉलर का, अगर इस दिन मैंने लोन का पेमेंट किया तो तो पहले साल एक्सचेंज लॉस। फिर दूसरे साल के लिए आपको पूछा एडजस्टमेंट, क्या एडजस्टमेंट होगा अगर इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को वन डॉलर इक्वल्स टू कितना हो जाए, फोर्टी एट। पिछली बार फिफ्टी तक का लॉस बुक किया हुआ था, अगर फोर्टी एट हो जाएगा तो दो रुपए का फायदा होगा ना। हाँ सर, पचास रुपए होता तो हमको एक डॉलर के बदले पचास रुपए खर्च करने पड़ते, अभी एक डॉलर के बदले फोर्टी एट खर्च करना पड़ेगा तो दो रुपए पर डॉलर का फायदा हुआ ना। पिछले साल से इस बार दो रुपए का फायदा हुआ। हाँ सर फायदा हुआ। अच्छा फिर मैंने पूछा अगर इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को ही अड़तालीस नहीं कितना होता, चौवालीस होता, तो क्या होता सर? चौवालीस होता तो पचास रुपए के बाद चौवालीस रुपए छह रुपए का फायदा होगा कि नहीं होगा पर डॉलर? होगा। फिर मैंने पूछा कि भैया अगर मान लो क्या कि छह सौ डॉलर का मैं पेमेंट कर चुका हूं इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को, जब एक डॉलर रुपए पचास था, एक डॉलर रुपए कितना था पचास। अब क्या हो रहा है, अब भी इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को one dollar equal to forty four है, लेकिन अब आप पेमेंट तो कितना करना है, केवल चार सौ डॉलर का करना है कि नहीं करना, क्योंकि हजार में से छह सौ डॉलर तो मैं पिछली बार पे कर चुका हूं। तो अब आउटस्टैंडिंग लोन कितना है, चार सौ डॉलर ही है, अब हजार डॉलर आउटस्टैंडिंग नहीं है। तो अलग अलग केसेस बने, इसमें बोरोइंग का एक ही रेट लिया है मैंने, वन डॉलर इक्वल टू चालीस रुपया बोरोइंग की डेट का एक ही एक्सचेंज रेट। अच्छा, और एक साल बाद का भी एक ही एक्सचेंज रेट लिया है मैंने, one dollar equal to fifty, वही सब में काम आने वाला है, वही सब में काम आने वाला है। फिर कंटिन्यू है, फिर बनाया what if अगर thirty first March two thousand twenty three को अड़तालीस रुपए हो, अगर चौवालीस रुपए हो, अगर चार सौ डॉलर का सॉरी छह सौ डॉलर का पेमेंट हो गया हो, और फिर तेईस को कितना वन डॉलर इक्वल टू चौवालीस रुपए। तीन अलग अलग केसेस बनाए हैं किसके लिए, सेकंड ईयर के लिए। समझ में आया क्या? फर्स्ट ईयर के लिए सेम रखा, सेकंड ईयर के लिए तीन अलग अलग केसेस बनाए हैं, क्योंकि अपने को एक्सचेंज गेन के बारे में सीखना है ना। एक्सचेंज गेन हुआ तो क्या करना है, एक्सचेंज लॉस का तो पहले पॉइंट में आ जाएगा, एक्सचेंज गेन होगा तो क्या होएगा, चलो देखो। और एक्सचेंज लॉस पहले साल में हो चाहे आगे आने वाले सालों में हो, हर साल सेम ही ट्रीटमेंट होगा, हर साल सेम ही ट्रीटमेंट होगा एक्सचेंज लॉस का। चलो सर करते हैं सॉल्यूशन। सबसे पहले तो पहला फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट में सबसे पहले एक्सचेंज लॉस देखते हो तुम लोग। एक्सचेंज लॉस कितना है सर? हमने ना वन थाउजेंड डॉलर का लोन लिया था और फर्स्ट ईयर के एंड में वन थाउजेंड डॉलर का लोन लिया था। फर्स्ट ईयर के एंड में रेट है पचास रुपए पर डॉलर, जब लोन लिया था तब था चालीस रुपए पर डॉलर। तो अगर आज पेमेंट करना पड़ गया मेरे को तो दस रुपए पर डॉलर एक्स्ट्रा लगेगा। कितने रुपए? दस हजार रुपए। फिर B part, difference between the two interest, difference between the two interest कौन सा? इंटरेस्ट, इंटरेस्ट इन, हाँ फंक्शनल, हाँ इंटरेस्ट लिख दो, बोरोइंग कॉस्ट लिख लो, इंटरेस्ट इन, आप अगर पूरा लिखना चाहो, अगर सिर्फ इतना लिखते हो तो भी ठीक है, और अगर पूरा लिखना चाहो तो interest if borrowed in functional currency, अगर आप फंक्शनल करेंसी में बोरो करते हैं तो आपको इंटरेस्ट कितना पड़ेगा। मैंने कहा देखो जी, मेरा एक हजार डॉलर का लोन था, उस दिन रेट था चालीस रुपए, इसका मतलब मैं इंडिया में अगर बोर, बोरो करता तो चालीस हजार रुपए बोरो करता कि नहीं करता? मेरी चालीस हजार रुपए की नीड होगी तभी मैंने हजार डॉलर बोरो किए वहां से, तो हजार डॉलर इंटू चालीस रुपए, चालीस हजार रुपए बोरो करता, और चालीस हजार बोरो करता तो इंटरेस्ट रेट इंडिया में कितना है? बारह परसेंट। चालीस हजार का बारह परसेंट कितना होता है? अड़तालीस सौ। ओके, फिर लेस कर देते हैं क्या? Actual borrowing cost, actual borrowing cost in foreign currency, या आप लिख सकते हो actual borrowing cost on foreign currency borrowings, ये लो, on foreign currency borrowings, on foreign currency borrowings कितना सर? फॉरेन करेंसी बोरोइंग्स थी एक हजार डॉलर की और मेरे को उस पर इंटरेस्ट देना है यू एस में चार परसेंट, तो एक हजार डॉलर का चार परसेंट कितना होता है सर? चालीस डॉलर। चालीस डॉलर का एक साल बाद पेमेंट करूंगा तो एक साल बाद रेट कितना है? पचास रुपए पर डॉलर है। तो चालीस डॉलर देने के लिए मुझे कितने रुपए खर्च करने पड़ेंगे? कितना? दो हजार। ओके, दोनों का डिफरेंस कितना? अट्ठाईस सौ। दोनों का डिफरेंस कितना? अट्ठाईस सौ। ओके, अब कैपिटलाइज कितना करना है वो लिख लेते हैं। Borrowing cost to be capitalized, to be capitalized कितना करेंगे सर? एक तो हम करेंगे क्या? Actual borrowing cost, actual borrowing cost कितना था एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट? दो हजार रुपए। हाँ सर, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट था दो हजार रुपए। ऑब्वियसली किस पे? On foreign currency borrowings. और दूसरा था क्या? एक्सचेंज लॉस, उसको भी बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मानना है। तो exchange loss to the extent to the extent as an adjustment as an adjustment to the interest, as an adjustment to the interest. कितना था? लोअर ऑफ ए और बी। इस बार हमने ए और बी वर्ड यूज कर लिया था ना, तो लोअर ऑफ ए और बी, this one, ए और बी, ए कितना और बी कितना? सर ए था दस हजार, बी था अट्ठाईस सौ, तो आप कितना कंसिडर कर पाएंगे? अट्ठाईस सौ रुपए। एक्सचेंज लॉस दस हजार था, दस हजार में से अट्ठाईस सौ तुम क्या कर पाओगे? बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान पाओगे, और बाकी सात हजार दो सौ को पी एंड एल में ट्रांसफर कर दोगे। बिल्कुल ओके। तो चार हजार आठ सौ total borrowing cost to be capitalised. आप चाहें तो लिख सकते हैं remaining exchange loss, remaining exchange loss कितना? दस हजार माइनस दो हजार आठ सौ, दो हजार आठ सौ तो आपने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान लिया, बाकी बचा सात हजार दो सौ will be transferred to P and L, will be transferred to P and L. ये लो सर, हो गया पहला तो। अब दूसरा, पहला समझ में आ गया ना, कल जैसा किया था वैसा ही था। ओके जी। दूसरा क्या बोल रहे हैं? What will be the adjustment if exchange rate on thirty first March two thousand twenty three is one dollar equals to forty eight. पिछली बार पचास तक लॉस बुक कर चुके थे, अभी फोर्टी एट पर डॉलर है। तो अभी अगर मैंने पेमेंट किया इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को, अगर मैंने पेमेंट किया हजार डॉलर का, तो पचास नहीं, मुझे अड़तालीस रुपए ही देना पड़ेगा पर डॉलर, तो दो रुपए पर डॉलर का मुझे फायदा होगा। तो सेकेंड ईयर में एक्सचेंज गेन हो रहा है, तो लिखो exchange gain सर स्टार्टिंग से कंपेयर नहीं करेंगे क्या? नहीं रे, स्टार्टिंग को जो बोरोइंग का डेट था उससे तो फर्स्ट ईयर की बैलेंस शीट की डेट को कंपेयर किया, फिर नेक्स्ट बैलेंस शीट की डेट को फर्स्ट बैलेंस शीट की डेट से कंपेयर करना, ठीक है। ओके, तो एक्सचेंज रेट इतना था तो भैया एक्सचेंज गेन कितना होगा? एक्सचेंज गेन हुआ हमारा वन थाउजेंड डॉलर इंटू पिछली बार पचास था, इस बार अड़तालीस है, दो रुपए पर डॉलर का फायदा, दो हजार। आप लास्ट ईयर तक कितना एक्सचेंज लॉस बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान चुके थे बताओ? एक्सचेंज लॉस, ठीक है ना, exchange loss treated as borrowing cost, treated as borrowing cost up to last year. पिछले साल तक आप कितना कर चुके थे सर? बोरोइंग कॉस्ट अट्ठाईस सौ रुपए हम क्या कर चुके थे पिछली बार कर चुके थे, है ना, अट्ठाईस सौ रुपए। ओके, तो अट्ठाईस सौ में से अब क्या किया जाएगा? एक्सचेंज गेन दो हजार है, तो इस दो हजार को क्या किया जाएगा? बोरोइंग कॉस्ट में से डिडक्ट कर दिया जाएगा। Okay, so exchange gain, exchange gain of rupees two thousand will be deducted will be deducted from borrowing cost, borrowing cost to be capitalized, to be capitalized. तो मैक्सिमम कितना कर सकते हो? अट्ठाईस सौ कर सकते हो। ये तो अच्छा है कि एक्सचेंज गेन अट्ठाईस सौ से ज्यादा नहीं हुआ। सर एक्सचेंज गेन अगर अट्ठाईस सौ से ज्यादा हो जाता तो तो मैक्सिमम अट्ठाईस सौ ही आप क्या कर सकते थे, रिवर्स कर सकते थे, डिडक्ट कर सकते थे। कैपिटलाइज तो अभी हमको ये देख रहे हैं कि कैपिटलाइज करना कितना है, अभी तक वो क्वालिफाइंग एसेट तैयार नहीं हुई है ना।
अच्छा हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ना। अच्छा इस बार सेकेंड ईयर का देखो क्या होगा, एक्सचेंज गेन तो इतना हो गया, ठीक है ना। अब एक्सचेंज गेन तो इतना, और एक्चुअली तुम्हारा बोरोइंग कॉस्ट भी तो हुआ होगा इस बार का, एक्चुअली बोरोइंग कॉस्ट भी तो हुआ होगा। तो इस बार का तुम्हारा जो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट है वो कितना है, इस बार का तुम्हारा एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट देखा जाए तो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट कितना है इस बार का सर, वही one thousand dollar, one thousand dollar और अमाउंट कितना, चार परसेंट ना, चार परसेंट, और इस बार का रेट कितना है फोर्टी एट, तो इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा ना, कितना होगा ये वन नाइन टू जीरो। अब ये जो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट है ये तो कैपिटलाइज करना ही करना होता है, ये तो कैपिटलाइज करना होता है, तो ये क्या हो जाएगा टू बी कैपिटलाइज्ड। तो इन शॉर्ट ये क्या हो जाएगा, इन शॉर्ट क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ बीस तो ऐड हो जाएगा कैपिटलाइज करने में, और दो हज़ार क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा। पहले तो क्या हो रहा था, ये दो हज़ार borrowing cost to be capitalise, तो ये कैपिटलाइज किया जाएगा और अट्ठाईस सौ इसमें ऐड कर दिया था, लॉस था। इस बार क्या हो रहा है, उन्नीस सौ बीस जो है एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट वो तो है ही, जो एक्सचेंज गेन हुआ है दो हज़ार वो इसमें से लेस हो जाएगा। इसमें से किसमें से, टोटल बोरोइंग कॉस्ट में से जो आप कैपिटलाइज करने वाले हो। क्लियर है वाली चीज? ओके चलिए नेक्स्ट थर्ड वन। सर अगर मान लो, ये लिख लिया था क्या, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट लिख लो, ये आपके मॉड्यूल का है क्वेश्चन और इसमें एम सी क्यूज में आया हुआ है ये, ऐसा इतना छोटा छोटा सा कि करेंगे क्या, एक ही क्वेश्चन बना दिया और उसमें एम सी क्यूज अलग अलग पूछे गए हैं। तो इस साल बोरोइंग कॉस्ट तो इतना होगा ही होगा, ठीक है ना, और exchange gain to be reversed, ठीक है ना, या to be deducted from borrowing cost. Okay अब थर्ड ईयर में, सॉरी थर्ड ईयर नहीं सेकंड ईयर ही चल रहा है, थर्ड क्वेश्चन है। इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को मैंने कहा अड़तालीस रुपए ना होके क्या होता, एक डॉलर इक्वल टू चौवालीस रुपए होता, तो एक्सचेंज गेन कितना होता सर? उस केस में हमारा एक्सचेंज गेन होता One thousand dollar into rupees, पिछली बार पचास तक खर्चा बुक कर चुका था, अभी फोर्टी फोर होगा तो छह रुपए का, छह रुपए पर डॉलर कितना होगा? छह हजार, छह हजार आया ना? बिल्कुल। लेकिन एक्सचेंज लॉस पिछली बार तक कितना ट्रीट किया था तुमने? Exchange loss treated as borrowing cost up to last year कितना था? अट्ठाईस सौ ही था, अट्ठाईस सौ, क्योंकि उसी क्वेश्चन को कंटिन्यू कर रहे हैं अपन, बस अड़तालीस की जगह इस बार चौवालीस है। सो, अब आप मैक्सिमम कितना कर सकते हो, रिवर्स डिडक्ट कितना कर सकते हो सर? अट्ठाईस सौ। इतना पिछली बार मैंने एक्सचेंज लॉस पिछली बार तक, अब पिछली बार तक में क्या हो सकता है, एक साल भी हो सकता है, दो साल भी हो सकते हैं, कितने भी साल हो सकते हैं। तो पिछली बार तक मैंने जितना एक्सचेंज लॉस कैपिटलाइज कर दिया है, बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान लिया, उतना अमाउंट तक अगर एक्सचेंज गेन होता है तो उतना अमाउंट तक आप क्या कर पाओगे, डिडक्ट कर पाओगे। तो अट्ठाईस सौ तक आप डिडक्ट कर पाओगे। तो so the exchange gain, exchange gain of rupees two thousand eight hundred will be deducted, will be deducted, will be deducted from borrowing cost, from borrowing cost to be capitalized. और ये अट्ठाईस सौ पे ऐसे लिख देना, क्या मैक्सिमम है ये तो, borrowing cost to be capitalized. Okay, और जो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट आना है वो तो आना ही है, ठीक है। अच्छा सर, बाकी के एक्सचेंज गेन को क्या करेंगे? पी एंड एल में ट्रांसफर। रिमेनिंग एक्सचेंज गेन को क्या किया जाएगा? पी एंड एल में ट्रांसफर। ओके, लिखना हो तो लिख सकते हैं, remaining exchange gain will be transferred to P and L. Fourth one. अच्छा कितना एक्सचेंज गेन? ऑब्वियसली छह हजार माइनस अट्ठाईस सौ, अब फोर्थ वन, फोर्थ वन में क्या क्या पूछा, क्या ट्रीटमेंट होगा अगर छह सौ डॉलर का पेमेंट तो पिछले साल ही हो गया था, छह सौ डॉलर का पेमेंट तो पिछले साल ही हो गया था, तो इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को कोई चेंज आएगा क्या? नहीं सर, इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस का कोई चेंज नहीं आएगा। क्यों? भले ही एक हज़ार डॉलर आपने पे किया हो, नहीं किया हो, कितना भी डॉलर आपने पे किया हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रियलाइज या अनरियलाइज कोई सा भी एक्सचेंज लॉस हो, तो भले ही आप छह सौ डॉलर का इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को पेमेंट कर चुके हैं, दो हज़ार बाईस की बात कर रहा हूँ, तो अगर छह सौ डॉलर का पेमेंट कर भी चुके हैं तो भी क्या होगा, एक्सचेंज लॉस इतना ही आएगा ना इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को, तो इतना ही आएगा ना। हाँ सर, छह सौ डॉलर का पेमेंट कर चुका हूँ, चार सौ डॉलर का पेमेंट नहीं किया तो भी मैं एक्सचेंज लॉस तो इतना ही मानता हूँ, चाहे रियलाइज हो चाहे अनरियलाइज। रियलाइज मतलब छह सौ डॉलर के रिगार्डिंग तो मैं वाकई में पे कर चुका हूँ पचास रुपए के हिसाब से, छह सौ डॉलर का तो मैं पेमेंट कर चुका हूँ, किस रुपए के हिसाब से, पचास रुपए के हिसाब से पेमेंट कर चुका हूँ, तो वो तो रियलाइज लॉस हो गया एक तरीके से, ठीक है ना, बुकड हो गया वो लॉस, तो वो लॉस बुक हो चुका है। लेकिन जो अभी तक लॉस एक्चुअली रियलाइज नहीं हुआ है, अनरियलाइज्ड है लॉस, अनरियलाइज लॉस कितना, चार सौ डॉलर पे, कोई फर्क नहीं पड़ता, इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सेम ट्रीट में रहेगा, इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस में कोई फर्क नहीं आने वाला, ठीक है। अच्छा तो सर इकतीस मार्च तेईस में आएगा? हाँ, इकतीस एक्चुअल बोरिंग किधर, एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट नहीं, साल भर तक आपने हजार डॉलर तो बोरो करके रखा था, पे तो लास्ट में किया ना, तो बीच में करते तो एक अलग बात थी, बीच में करते तो एक अलग बात होती है, एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट फिर अलग आ जाता, ठीक है ना, और फिर बीच में पे कर देते तो लास्ट डेट तक का इफेक्ट आता ही नहीं ना, जितना बीच में पे किया केवल वहां तक का एक्सचेंज लॉस या गेन ट्रीट किया जाता, ठीक है ना, उस एक्सचेंज लॉस को देखते ही नहीं फिर, ठीक है ना, क्लियर। अच्छा तो अभी चाहे पे किया हो चाहे ना पे किया हो, एट the end उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। हाँ लेकिन इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को तो फर्क पड़ेगा, क्योंकि सेकेंड ईयर केवल आउटस्टैंडिंग लोन कितना था, चार सौ डॉलर था, तो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट भी चार सौ डॉलर के हिसाब से ही आएगी। तो पहले तो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट जान लेते हैं कितनी आएगी। तो फोर्थ वाले में actual borrowing cost, actual borrowing cost कितने पे, ऑन फोर हंड्रेड डॉलर, तो चार सौ डॉलर चार परसेंट, और रेट कितना है सर, रेट है फोर्टी फोर, रेट है फोर्टी फोर इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को कितना आएगा देखो, seven zero four. ये तो कैपिटलाइज करना ही है ना? हाँ सर ये तो कैपिटलाइज करना ही है, to be capitalised actual borrowing cost. अब एक्सचेंज गेन हो रहा है या लॉस हो रहा है? सर एक्सचेंज गेन ही हो रहा है। पिछली बार पचास रुपए तक बुक कर चुका था, इस बार तो चौवालीस रुपए ही है। तो एक्सचेंज गेन कितना? अच्छा एक्सचेंज गेन कितने डॉलर पे देखोगे? चार सौ पे देखोगे, क्योंकि छह सौ डॉलर तो तुम पे कर चुके हो ना पिछली बार ही, तो उससे तो लेना देना ही नहीं है। तो चार सौ डॉलर आउटस्टैंडिंग है, पिछली बार तक तुम उन पे पचास रुपए बुक कर चुके थे, इस बार चौवालीस रुपए है, छह रुपए कम देना पड़ेगा। अगर मैं आज चार सौ डॉलर का पेमेंट कर देता हूं तो मुझे छह रुपए कम देना पड़ेगा। छह रुपए इंटू चार सौ डॉलर, चौबीस सौ रुपए। अब इस एक्सचेंज गेन का क्या किया जाए ये सोचना है। Deducted from the exchange loss, transfer क्यों? Deducted from the exchange loss, यही तो सिखाया था। एक्सचेंज गेन होगा तो क्या करना है? डिडक्ट करना है। तो एक्सचेंज लॉस कितना है? एक्सचेंज लॉस पिछली बार तक to be treated as to be treated as borrowing cost, to be treated as borrowing cost. क्या लिखते थे line? To be treated as borrowing cost up to last year, treated as borrowing cost up to last year. To be नहीं, हाँ, exchange loss treated as borrowing cost last year, to be को कट कर देना, to be treated as borrowing cost last year. कितना? अच्छा वो भी किस पे? ओनली ऑन कितने पे? बिल्कुल, अब कितना डॉलर बाकी रहा है? चार सौ dollar, only on four hundred dollar. जो पेमेंट हो चुका है हम उससे नहीं देखेंगे, क्योंकि एक्सचेंज गेन आपने कितने डॉलर के लिए देखा है? चार सौ के लिए। तो एक्सचेंज लॉस का बैलेंस भी किसके लिए देखोगे? चार सौ डॉलर के लिए। तो सर एक्सचेंज लॉस पिछली बार था कितना? एक्सचेंज लॉस पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन एक्सचेंज लॉस जो आपने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट माना था अट्ठाईस सौ था। अट्ठाईस सौ कितने डॉलर पे था सर? अट्ठाईस सौ ना सर, अट्ठाईस सौ ना हजार डॉलर पे था। तो चार सौ डॉलर पे कितना था? अट्ठाईस सौ हजार डॉलर पे था, चार सौ डॉलर पे कितना? ग्यारह सौ बीस, ग्यारह सौ बीस।
प्रोपोर्शनेट अमाउंट ही देखना है, जो जिसके रिगार्डिंग एक्सचेंज गेन, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, जिसके रिगार्डिंग एक्सचेंज गेन देख रहे हो उसके रिगार्डिंग ही तो एक्सचेंज लॉस का बैलेंस देखोगे। एक्सचेंज लॉस का बैलेंस कितना अभी तक आपने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान रखा है, क्योंकि जो अब एक्सचेंज गेन जिस पर हो ही नहीं रहा है उसको कंसिडर ही नहीं करना। इसमें मैंने क्या लिखवाया था, exchange gain in respect of same borrowings. तो एक्सचेंज गेन छह सौ डॉलर का तो पेमेंट कर चुके थे, तो उस पर तो एक्सचेंज गेन हुआ ही नहीं ना। गेन किस पे हो रहा है, चार सौ डॉलर पे। तो चार सौ डॉलर के रिगार्डिंग जो एक्सचेंज गेन है उसके रिगार्डिंग जो एक्सचेंज लॉस आप बुक कर चुके हो ऑलरेडी, बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान चुके हो, केवल उसको ही आपको जज करना है। तो जब गेन चार सौ डॉलर पे देख रहे हैं तो लॉस भी किस पे देखा जाएगा, चार सौ डॉलर पे देखा जाएगा। ओके, लेकिन सर लॉस तो हजार पे हुआ था ना। हाँ अभी समझ में आया ना लवी, लॉस तो हजार पे हुआ था, ठीक है ना। लेकिन अब बोला क्या है, रिवर्स कितना कर पाओगे केवल ऑन the same borrowings, चार सौ डॉलर जिस पर गेन हो रहा है केवल उसके रिगार्डिंग ही जो लॉस था उसी को डिडक्ट करना है, उसी के रिगार्डिंग आपको एक्सचेंज गेन को क्या करना है, डिडक्ट करना है। एक्सचेंज गेन कितने पे हो रहा है अभी, कौन सी बोरोइंग्स पे हो रहा है, केवल उन बोरोइंग्स के रिगार्डिंग देखना एक्सचेंज लॉस कितना तुमने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट माना था, ठीक है जी। ओके, केवल उतना ही आपको कंसिडर करना है। तो अब ग्यारह सौ बीस बनता है, ग्यारह सौ बीस और एक्सचेंज गेन कितना है चौबीस सौ, तो मैक्सिमम आप कितना डिडक्ट कर सकते हो, ग्यारह सौ बीस। मैक्सिमम कितना, so maximum exchange gain, maximum exchange gain to be deducted from to be deducted from borrowing cost is equals to कितना, ग्यारह सौ बीस। बड़ा आसान है, उलझो मत, सिंपल आप इतना सा ध्यान रखो, एक्सचेंज गेन आप कितने डॉलर पे देख रहे हो, कितना बोरोइंग्स पे देख रहे हो, केवल उसके रिगार्डिंग ही आपको एक्सचेंज लॉस का बैलेंस देखना है जो आपने बोरोइंग कॉस्ट में ट्रीट किया था। समझ में आया? आपने अट्ठाईस सौ किया था ट्रीट, लेकिन वो तो हजार डॉलर पे था, है ना, चार सौ पे कितना, क्योंकि गेन तो केवल इस पे हो रहा है, वो छह सौ का तो मामला खत्म हो चुका है। डन, तो लॉस भी केवल छह सौ का, सॉरी चार सौ डॉलर का ही देखना। डन, अभी तक कितना बैलेंस है, तो भैया ग्यारह सौ बीस मैक्सिमम क्या कर सकते हो आप, डिडक्ट कर सकते हो फ्रॉम the borrowing cost. ठीक है लवी?
ओके, लिखो एक और एग्जांपल छोटा सा। अच्छा हाँ लिख लिया ना, ठीक है, यही है same foreign currency borrowings, short में लिख दो एक हजार dollar on first April two thousand twenty one, interest rates in U S चार परसेंट, इंडिया बारह percent, exchange rate first April two thousand twenty one को one dollar equals to rupees forty और thirty first March two thousand twenty two को, जो कि हमने पहले पचास ली थी, अब वो पचास नहीं फोर्टी वन। बताइए, calculate borrowing cost to be capitalised, calculate borrowing cost to be capitalised, बताइए सर। वैसे ही होगा, first A part exchange gain, sorry exchange loss, exchange loss कितना, एक हजार डॉलर है, एक हजार डॉलर पर सर जब हमने लोन लिया था तब चालीस था, अभी इकतालीस हो गया है पर डॉलर का रेट, तो एक रुपए पर डॉलर का नुकसान हो गया। एक्सचेंज लॉस कितना, एक हजार। बी पार्ट क्या, इंटरेस्ट, दोनों का डिफरेंस लेना है ना, interest if fund borrowed in functional currency, India में अगर बोरो करता तो इंटरेस्ट कितना पड़ता सर? इंडिया में अगर बोरो करते तो बोरो करते कितना, एक हजार डॉलर इंटू चालीस रुपए, चालीस हजार रुपए के इक्विवेलेंट है हजार डॉलर आज। हाँ, तो एक हजार डॉलर इंटू चालीस रुपए के हिसाब से मैं चालीस हजार रुपए बोरो करता, और चालीस हजार रुपए जो बोरो करता उस पर मेरे को रेट इंडिया में पड़ता बारह परसेंट, चार हजार आठ सौ माइनस एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट Actual borrowing cost on foreign currency borrowings, F C B short में बोल देते हैं, on foreign currency borrowings. Sir हमने तो एक हजार डॉलर बोरो किए थे, चार परसेंट रेट था, एक्सचेंज रेट कितना इस दिन जब पे करना इंटरेस्ट? सर एक्सचेंज रेट था उस दिन इकतालीस रुपए, फोर्टी वन। कितना आएगा? One six four zero. तो दोनों का difference difference between the two three one six zero. Okay, three one six zero. Now borrowing cost to be capitalized. Okay Sneha, borrowing cost to be capitalized बताओ। Borrowing cost to be capitalized, first actual borrowing cost, actual borrowing cost कितना आ रहा है on foreign currency borrowings, foreign currency borrowings सोलह सौ चालीस रुपए। दूसरा exchange loss, exchange loss to be treated as an adjustment to interest, lower of कितना, लोअर ऑफ ए और B, lower of ए और बी, दोनों में से जो भी कम हो, लोअर ऑफ ए और बी, हजार या इकतीस सौ साठ, हजार, तो दो हजार छह सौ चालीस।
इतना अमाउंट आप मैक्सिमम क्या कर सकते हो, कैपिटलाइज कर सकते हो। ओके जी, तो हर जरूरी नहीं है कि इंडिया में जितना बोरो करने पर पड़ रहा है चार्ज उतना ही बोरोइंग कॉस्ट होगा कैपिटलाइज चार हजार आठ सौ। वो तो तब होता है ना जब वो डिफरेंस डिपेंड करता है ना डिफरेंस पे, जैसे अब तक अपन कर रहे थे उतना ही पड़ रहा था एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट। ध्यान रखना, सिंपल तरीका क्या किया अपन ने, एक्सचेंज लॉस पता कर लो पहला पार्ट, दूसरा difference between the two interest पता कर लो, फिर क्या करना है borrowing cost to be capitalise में एक तो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट होगा और दूसरा क्या आएगा लोअर ऑफ the ए और बी, एक्सचेंज लॉस और difference between the two interest. चलिए ओके जी, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, take care and bye. इसी के साथ आपका Ind AS twenty three खत्म, अब नया Ind AS पढ़ेंगे, Ind AS thirty six. हाँ जी, एक बार फिर से सुन लो उस पुराने वाले क्वेश्चन को, सुनो इस पुराने वाले क्वेश्चन को फिर से सुन लो, पहले वाले को। एक हजार डॉलर थे, ठीक है ना, एक हजार डॉलर है अभी का रेट, अगर यू एस में बोरो करते हो चार परसेंट, इंडिया में बोरो करते हो बारह परसेंट। एक्सचेंज रेट अभी one dollar equal to forty rupees, मतलब अगर मैं फॉरेन करेंसी बोरोइंग करता हूँ एक हजार डॉलर इंडिया में लाऊंगा तो वो किसके इक्विवेलेंट होगा, चालीस हजार रुपए के बराबर होगा। तो अगर मैं इंडिया में बोरो करता तो चालीस हजार रुपए बोरो करता, फॉरेन में बोरो कर रहा हूँ तो हजार डॉलर बोरो कर रहा हूँ, ठीक है। अब बात आती है कि भैया इकतीस मार्च दो हजार बाईस को अगर एक डॉलर फिफ्टी रुपीज हुआ तो क्या करना। मैं कहा अगर फिफ्टी रुपीज हो जाएगा तो चालीस रुपए की जगह पचास रुपए देने पड़ेंगे ना, भले ही पे कर रहा हूँ चाहे पे नहीं कर रहा हूँ। दस रुपए का एक्सचेंज लॉस बुक करना है कि नहीं करना है? हाँ जी करना है, क्योंकि पूरे साल हजार डॉलर आउटस्टैंडिंग थे, एट the end हजार डॉलर आउटस्टैंडिंग है। ओके, तो हजार डॉलर पर पूरा दस रुपए के हिसाब से दस हजार रुपए का एक्सचेंज लॉस बुक किया। उस एक्सचेंज लॉस के बाद हमने देखा अच्छा इंटरेस्ट में डिफरेंस कितना है। अगर मैं इंडिया में बोरो करता तो चालीस हजार रुपये बोरो करता, बारह परसेंट के हिसाब से चार हजार आठ सौ पड़ता, और फॉरेन से बोरो किया तो हजार डॉलर का चार परसेंट चालीस डॉलर, और चालीस डॉलर को मैं कन्वर्ट करवा के दूंगा कि नहीं दूंगा, एक साल बाद कन्वर्जन का रेट कितना बोल रहा है वो पचास रुपए, तो चालीस डॉलर देने के लिए मेरे को चालीस डॉलर इंटू पचास रुपए खर्च करने पड़ेंगे, बिल्कुल दो हजार रुपए। अब मैंने कहा कि अच्छा दोनों के बीच में डिफरेंस अट्ठाईस सौ, मैंने कहा कैपिटलाइज कितना करना है, सो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट तो कैपिटलाइज करना ही करना है हर साल। एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट मतलब यही कि फॉरेन करेंसी बोरोइंग्स, वो जो हजार डॉलर का पेमेंट, हजार डॉलर पे चार परसेंट इंटरेस्ट था, उसका पेमेंट करने के लिए मुझे दो हजार रुपए तो देने देने हैं। उसके अलावा मेरे को क्या करना होता है, एक्सचेंज लॉस अगर हुआ है तो उसे भी कैपिटलाइज करना होगा ना। तो एक्सचेंज लॉस कितना एक्सटेंट तक, लोअर ऑफ ए और बी, लोअर ऑफ ए और बी मतलब ए तो हुआ खुद exchange loss, maximum exchange loss दस हजार है, उतना ही कैपिटलाइज कर सकते हो, उससे ज्यादा नहीं कर सकते। अच्छा difference between the two interest बोल रहा है कितना, अट्ठाईस सौ, ये भी कह रहा है कि भैया इससे ज्यादा आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते, तो लोअर लिया जाएगा दोनों का। ओके, तो अट्ठाईस सौ रुपए से ज्यादा आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते। तो हमने कहा भैया कितना कैपिटलाइज करना है, अड़तालीस सौ रुपए टोटल हो गया। अच्छा फिर मैंने कहा एक्सचेंज लॉस था तो टोटल दस हजार का, टोटल दस हजार का था, लेकिन दस हजार में से कितना तुमने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान लिया सर, दो हजार आठ सौ हमने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट मान लिया, तो बाकी का बचा हुआ सात हजार दो सौ पी एंड एल में ट्रांसफर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। फिर मैंने कंटिन्यू किया उसी एग्जांपल को, मैंने कहा अगले साल अगर अड़तालीस रुपए रेट हो जाए तो, मैंने कहा अड़तालीस हो जाएगा तो दो रुपए का फायदा हो जाएगा, पिछले साल पचास था, इस बार अड़तालीस है तो दो रुपए पर डॉलर का फायदा। उसके हिसाब से हजार डॉलर आउटस्टैंडिंग पूरे साल आउटस्टैंडिंग रहे कि नहीं रहे, रहे ना, पूरे साल रहे, तो हजार डॉलर पे दो रुपए के हिसाब से दो हजार रुपए का मेरे को, अच्छा एट the end भी हजार ही था ना, एट the end जो अपन देख रहे हैं हजार रुपए, हजार डॉलर, तो दो हजार रुपए का मेरे को एक्सचेंज गेन हो रहा है। अब एक्सचेंज गेन हो रहा है तो मैंने सिखाया था एक्सचेंज गेन को आपको क्या करना है, अगर पहले साल एक्सचेंज गेन होता कुछ एडजस्टमेंट नहीं होता, लेकिन इस साल एक्सचेंज गेन है, लेकिन पिछली बार एक्सचेंज लॉस था ना, जिसको आपने बोरोइंग कॉस्ट का पार्ट माना था, ऐड किया था, तो अभी एक्सचेंज गेन को क्या करना है, उस एक्सटेंट तक वापस डिडक्ट करना है, लेस करना है फ्रॉम the borrowing cost. तो पिछली बार आपने लॉस कितना माना था एक्सचेंज लॉस का, बोरोइंग कॉस्ट कितना माना था सर, अट्ठाईस सौ रुपए माना था, तो अट्ठाईस सौ रुपए तक का एक्सचेंज गेन आपको क्या करना है, बोरोइंग कॉस्ट में से डिडक्ट कर सकते हैं, लेकिन आपका एक्सचेंज गेन था ही कितना, दो हजार, तो ऑब्वियसली आप डिडक्ट कितना करोगे, दो हजार ही डिडक्ट करोगे, ठीक है। और जो इस साल का एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट बनता है वो तो कैपिटलाइज करना ही करना, कितना बनेगा सर, हजार डॉलर चार परसेंट, और रेट कितना था अड़तालीस रुपए के हिसाब से उन्नीस सौ बीस, वो तो होगा ही होगा, तो actual borrowing cost minus exchange gain, okay. फिर मैंने कहा कि अगर रेट कितना हो जाए, अड़तालीस नहीं हो चौवालीस हो जाए, तो अभी एक्सचेंज गेन कितने का होगा, छह रुपए का होगा। छह रुपए कितने, हजार डॉलर पे, हजार डॉलर इंटू छह कितना होता है, छह हजार रुपए का एक्सचेंज गेन है। लेकिन मैंने कहा मैक्सिमम आप कितना रिवर्स कर पाओगे, जितना आपने पिछली बार तक लॉस बुक कर रखा है as a borrowing cost treat कर रखा है, तो आपने तो अट्ठाईस सौ रुपए का एक्सचेंज लॉस को बोरोइंग कॉस्ट ट्रीट कर रखा था, तो मैक्सिमम आप कितना आप एक्सचेंज गेन डिडक्ट कर पाओगे बोरोइंग कॉस्ट से, अट्ठाईस सौ रुपए ही कर पाओगे। बाकी एक्सचेंज गेन जो होगा छह हजार माइनस अट्ठाईस सौ, उसे आप क्या कर देंगे, पी एंड एल में ट्रांसफर कर देंगे। और इसमें भी एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट, इस साल भी जो एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट है वो तो लगेगा ही लगेगा ना, वो तो कैपिटलाइज होगा ही होगा ना। कितना सर, हजार डॉलर का था पूरे साल भर, हजार डॉलर इंटू चार परसेंट का इंटरेस्ट, चार परसेंट का इंटरेस्ट, हजार डॉलर पे चार परसेंट, चालीस डॉलर देने की नहीं देने इंटरेस्ट के, बिल्कुल देने हैं सर। तो चालीस परसेंट, चालीस डॉलर, और वो भी किस रेट से, चौवालीस है ना रेट तो, ओके कितना आएगा बेटा ना, सत्रह सौ साठ, ओके ये तो होगा ही होगा ना, तो ये तो होगा ही होगा, ये लिखना भूल गए थे। अच्छा अब फिर मैंने एक और लास्ट केस बनाया, मैंने कहा भैया अगर मान लो पिछले साल छह सौ डॉलर का पेमेंट हो चुका है, तो उसकी कहानी तो वहीं पे खत्म हो गई है, ठीक है ना। अब इस बार जो बोरोइंग कॉस्ट आएगा, एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट, वो कितने डॉलर पे आएगा? चार सौ डॉलर पे आएगा ना, क्योंकि पूरे साल आउटस्टैंडिंग कितना रहा लोन, चार सौ डॉलर, तो चार सौ डॉलर का चार परसेंट और आज का रेट कितना चौवालीस, दूसरे साल के एंड में रेट कितना चौवालीस, तो ये तो कैपिटलाइज करना ही करना। फिर मैंने कहा अच्छा चौवालीस है तो छह रुपए का फायदा तो हुआ ना, लेकिन एक्सचेंज गेन कितने पे होगा? केवल चार सौ डॉलर पे, क्योंकि छह सौ डॉलर का तो मैं पहले पेमेंट हो चुका ना, वो बोरिंग है ही नहीं, अब बोरिंग एग्जिस्ट ही नहीं करती, तो एक्सचेंज गेन कितने पे होगा? चार सौ डॉलर पे होगा। चार सौ डॉलर अभी भी देना बाकी है ना, अब इस साल दूंगा या अगले साल दूंगा वो अलग मैटर है, कभी भी दूं। चार सौ लोन अभी भी आउटस्टैंडिंग है, तो चार सौ डॉलर पे मेरे को एक्सचेंज गेन हो गया, ठीक है ना, कितने का? चौबीस सौ रुपए का। अब मैंने कहा कि अच्छा ये एक्सचेंज गेन तो मुझे क्या करना है, बोरिंग कॉस्ट में से कम करना है, लेकिन इसके लिए जो बेस ले रहे हो एक्सचेंज लॉस का, वो एक्सचेंज लॉस का बेस पूरे हजार डॉलर का नहीं लोगे, केवल जिनके रिगार्डिंग तुम गेन देखना चाह रहे हो, डिडक्ट करना चाह रहे हो, उन्हीं बोरोइंग्स के रिगार्डिंग जो तुम्हारा लॉस का बैलेंस है उसको ही तुमको जज करना है। तो अट्ठाईस सौ रुपए का जो लॉस था ना टोटल, जो तुमने बोरोइंग कॉस्ट माना था वो हजार डॉलर पे था, चार सौ डॉलर पे कितना होगा? ग्यारह सौ बीस। तो मैक्सिमम आप उतना ही डिडक्ट कर सकते हो, कितना? ग्यारह सौ बीस। अब आपका एक्सचेंज लॉस गेन था कितना? चौबीस सौ, लेकिन आप डिडक्ट कितना कर पाओगे? केवल ग्यारह सौ बीस। समझ में आया क्या? पक्का हर्ष? चलिए अभी डन है, चलिए फिर अभी thank you, take care and bye. Complete आपका Ind A S twenty three. चलिए ओके जी।